Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या है। आपके पार्टनर करंटली आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं आज, आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर उनका माइंडसेट किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। फॉर your partner उनकी current feelings आज किस तरह की रहने वाली है आपको लेकर। यहाँ पर नाइन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, पेज ऑफ कप्स का कार्ड है, यहाँ पर एट ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, द हेरोफेंट का कार्ड है and bottom of the deck पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है यहाँ पर। सो, आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, आप सभी ज़ोडिएक साइंस के साथ रेजोनेट करेगी, इसलिए मैं यहाँ पर किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी। देखिए, आज मॉर्निंग में ही आपके पार्टनर आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा इमोशनल रहने वाले हैं। आज आपके पार्टनर ये सोचेंगे कि उन्हें अपने इमोशंस को ना अब शब्दों में बयां करना शुरू कर देना चाहिए। उन्हें आपको बताना चाहिए कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं, वो आपसे कितनी मोहब्बत करते हैं, और इस चीज़ में अब उन्हें देरी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप भी कब तक अपने पार्टनर का इंतज़ार करेंगे। उन्हें आपको एक स्टेबल कमिटमेंट देनी चाहिए, आपकी एक्सपेक्टेशंस पर खरे उतरना चाहिए। इस बारे में आपके पार्टनर सोचते हुए थोड़ा कॉन्फिडेंस भी महसूस करेंगे और उन्हें डायरेक्शन भी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि उन्हें आपकी तरफ को किस तरह से बढ़ना है। ठीक है, आपके पार्टनर जो हैं आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा हैप्पी मूड में रहने वाले हैं मॉर्निंग में, लेकिन जब आपके पार्टनर उस डायरेक्शन में चलने की कोशिश करेंगे ना तो उन्हें बहुत सारे इफ्स एंड बट्स नजर आएंगे। आपके पार्टनर को ये नजर आएगा कि अगर वो इस तरह से आपकी तरफ डायरेक्टली पहुंचते हैं तो हो सकता है कि उनकी जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो और ज़्यादा वर्स्ट हो जाए। आपके पार्टनर ने पहले भी ऐसे प्रयास किए हैं लेकिन फिर भी क्यों सफल नहीं हो पाए, इसके बारे में भी फिर वो सोचेंगे और तब आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि नहीं, अब उनकी लाइफ में ना उतना ज़्यादा फ्रीडम नहीं है, उतनी ज़्यादा लिमिटेशंस से बाहर निकलने की एनर्जीज नहीं है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा डाउन महसूस करेंगे। ठीक है, और थर्ड पार्टी की तरफ से आज आपके पार्टनर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर डेवलप होने वाला है। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की मैनिपुलेटिव एनर्जीज का शिकार तो नहीं होंगे, लेकिन आपके जो पार्टनर हैं वो बहुत प्रैक्टिकली इस थर्ड पार्टी की बात को सुनने के बाद उस चीज़ को लेकर इमोशनल हो जाएंगे। ये थर्ड पार्टी बहुत सेंसिबली आपके पार्टनर को ये समझाने की कोशिश करेगी कि आपके पार्टनर अगर आपकी तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं तो वो अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। और ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को मैरिज की तरफ लेकर जाने की बातें करेगी, आपके पार्टनर को मैरिज के लिए कंपेल करने वाली है ये थर्ड पार्टी। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की बातों में ना आकर आपके लिए ही स्टैंड लेकर रखेंगे, लेकिन जब आपके पार्टनर को ये चीज़ समझ आएगी ना कि आपको लेकर उनके लिए रास्ते खुल नहीं रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं अपनी फ्रस्ट्रेशन को इस थर्ड पार्टी के सामने ही जाहिर कर देंगे। वो इस थर्ड पार्टी के सामने ही कह बैठेंगे कि वो क्या फील कर रहे हैं आपको लेकर, अपने रिश्ते को लेकर, अपनी लाइफ को लेकर। और तब आपके पार्टनर को ये थर्ड पार्टी एक गलत एडवाइस देगी, एज अ फ्रेंड बन के एडवाइस देगी और गलत एडवाइस देगी, और आपके पार्टनर उस एडवाइस को फॉलो करेंगे। रात को आपके पार्टनर को नींद नहीं आने वाली है इस रिलेशनशिप को लेकर, उन्हें बहुत गलत गलत ख्याल सताने वाले हैं। आपके पार्टनर अपने आप में ही बहुत ज़्यादा स्टक फील करेंगे, उन्हें ऐसा लगेगा कि उनकी लाइफ ना हेल होती जा रही है और अगर अभी भी चीज़ें नहीं संभली तो लाइफ में कभी भी नहीं संभल पाएंगी। तो ये जो है आपके पार्टनर की एनर्जीज, ये इस तरीके से मैनिपुलेट आज होने वाली है। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की एनर्जी के अंदर एंटर करते हुए मुझे रात तक नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो अब इस थर्ड पार्टी की अगर एनर्जीज ही आपके पार्टनर तक ना पहुंचे तो ये ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगी। उस चीज को अवॉइड करने के लिए आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे एलिमिनेट थर्ड पार्टी, ठीक है, सिर्फ इतना ही लिखना है, एलिमिनेट थर्ड पार्टी, ओके। और उससे शायद आपके पार्टनर के अराउंड की एनर्जीज चेंज हो जाए। आइए अब हम देखते हैं डिवाइन आपको इस रिश्ते के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए, आइए जानते हैं। डिवाइन इस रिश्ते के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं आपको आज, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर पहला कार्ड है फैमिली फ्रेंड्स एंड गाइड्स का कार्ड है। देखिए, जो आपके पार्टनर हैं उनकी तो चीजें समझ में नहीं आ रही हैं बिल्कुल भी, तो डिवाइन आपको ये गाइडेंस दे रहे हैं कि आप एक फिजिकल गाइडेंस लें, मतलब थ्री डी में, थ्री डी मतलब ये संसार होता है, इसमें आप गाइडेंस लें या तो अपने फैमिली से या अपने फ्रेंड से या किसी ऐसे पर्सन से जिसे आप समझदार समझते हैं और आप ये समझते हैं कि वो पर्सन आपको कंप्लीट गाइडेंस आपके रिश्ते के लिए दे सकता है, तो आप उस पर्सन से गाइडेंस लें, आपको आपके इस रिश्ते में क्लैरिटी मिलेगी और इस रिश्ते को लेकर कोई भी जल्दबाजी का फैसला मत बनाइए। आपके पार्टनर की एनर्जीज ये जो ये बार बार स्विच होती रहती है, कभी हाई है कभी लो है, उसके पीछे कई कारण है। उन कारण को अगर आप समझना चाहते हैं, उन कारण को अगर आप जानना चाहते हैं, तो रात को साढ़े नौ बजे मैं इसी चैनल पर एक डिटेल्ड वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए। आपकी लव लाइफ के ऊपर ही वीडियो होती है, उससे आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिल जाएगी। आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.